हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel current affairs by Ravi पर। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो का टॉपिक रहने वाला है इतिहास के प्रमुख युद्ध। ठीक है, तो जितने भी इतिहास में युद्ध हुए हैं उनके बारे में हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। फ्रेंड्स, यहाँ पे हम डिस्कस करेंगे कि ये युद्ध जो था ये किसके बीच में लड़ा गया है, कब लड़ा गया है और इसमें जीत किसकी हुई है। ठीक है, तो हर एक इंपॉर्टेंट पॉइंट हम इस वीडियो में कवर करने वाले हैं जो आपके आने वाले एग्जाम्स के लिए हेल्पफुल होंगे। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे पूरे वीडियो में जितने भी क्वेश्चंस हैं सेलेक्टेड और मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अगर आप किसी भी exam की तैयारी कर रहे हैं, ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा बेनिफिशियल रहने वाला है। तो चलिए बिना देर करते हुए वीडियो को अब स्टार्ट करते हैं। पूरे वीडियो को बिना स्किप करे एंड तक देखिएगा। तो फ्रेंड्स, आपका पहला क्वेश्चन यहाँ पे रहने वाला है, हाइडैस्पीस का युद्ध कब लड़ा गया? ठीक है, तो हाइडैस्पीस का जो युद्ध है ये लड़ा गया था 326 ईसा पूर्व में। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। डिस्कस कर लेते हैं इस युद्ध के बारे में। तो हाइडैस्पीस का युद्ध को झेलम की लड़ाई के रूप में भी जाना जाता है। यह भारत के पंजाब क्षेत्र में झेलम नदी के तट पर हुआ था। तो फ्रेंड्स, ये लड़ाई जो है ये लड़ी गई थी झेलम नदी के तट पर, इसीलिए इसका नाम जो है झेलम की लड़ाई है या फिर हाइडैस्पीस का युद्ध है, क्योंकि देखिए झेलम नदी का ही पुराना नाम ग्रीक में इसको हाइडैस्पीस कहा जाता है और साथ में संस्कृत में इसको क्या कहा जाता है, तो इसका जो पुराना नाम जिसको हम संस्कृत में जानते हैं वो है वितत्सा, राइट। तो यहाँ पे हाइडैस्पीस और वितत्सा दोनों ही पुराने नाम हैं झेलम नदी के। इसके साथ में ये किसके बीच में लड़ी गई, तो देखिए सिकंदर और पंजाब के राजा पोरस के बीच में ये लड़ाई लड़ी गई। सिकंदर कौन थे? ये राजा थे मैकेडोनिया के, और सिकंदर को इंग्लिश में अलेक्जेंडर कहते हैं। तो आपको कंफ्यूज इस पॉइंट पे नहीं होना है। और यहाँ पे विजयी कौन रहे, तो यहाँ पे जीत हुई थी फ्रेंड्स सिकंदर की। I hope आपको क्लियर है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं फ्रेंड्स, कलिंग का युद्ध कब लड़ा गया? तो फ्रेंड्स, जो कलिंग का युद्ध था इसको लड़ा गया था 261 ईसा पूर्व में। तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। और इसके बारे में देखिए तो देखिए ये हुआ था किसके बीच में, मौर्य सम्राट अशोक और राजा अनंत पद्मनाभन के बीच में। और यहाँ पे विजेता फ्रेंड्स कौन थे, तो ये जीत हुई थी यहाँ पर मौर्य सम्राट अशोक की। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे एक और इम्पोर्टेंट पॉइंट ये है कि जो मौर्य सम्राट अशोक हैं, इनकी जीत के बाद, कलिंग का युद्ध होने के बाद इन्होंने बुद्धिज़्म को अपनाया था। ठीक है, तो बौद्ध धर्म को इन्होंने कलिंग के युद्ध के बाद अपनाया। तो एग्जाम में अक्सर क्वेश्चन देखा जाता है, ये क्वेश्चन पूछा जाता है आपसे कि जो मौर्य सम्राट अशोक रहे हैं ये किस युद्ध के बाद इन्होंने बुद्धिज़्म को अपनाया, यानी कि बौद्ध धर्म को अपनाया। तो इन्होंने कलिंग के युद्ध के बाद बौद्ध धर्म को अपनाया था। तो I hope आपको क्लियर है। तो ये तीनों पॉइंट्स आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। बढ़ते हैं आपके नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, सिंध का युद्ध कब लड़ा गया? तो देखिए फ्रेंड्स, जो सिंध का युद्ध था इसको लड़ा गया था 712 ईस्वी में। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। और ये हुआ है किसके बीच में, मोहम्मद कासिम और राजा दहीर सिंह के बीच में ये लड़ाई लड़ी गई और यहाँ पे विजेता रहे थे मोहम्मद कासिम।
तो फ्रेंड्स आप देख रहे हैं हम यहाँ पे हर एक पॉइंट, जैसे मैंने आपको बताया ये लड़ाई कब लड़ी जा रही है, किसके बीच में लड़ी जा रही है और इसमें विजेता कौन रह रहे हैं, ये सब हम डिस्कस करने वाले हैं। तो एक क्वेश्चन में आपको तीन क्वेश्चंस मिलेंगे जो आपके एग्जाम्स के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाले हैं, ठीक है। तो पूरे वीडियो के अंत तक आपको बने रहना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका रहेगा, तराइन का प्रथम युद्ध कब लड़ा गया? काफ़ी इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स, इसको डबल टिक कर लीजिए, ये काफ़ी रिपीट हुआ है, ठीक है। तो तराइन का जो प्रथम युद्ध है ये लड़ा गया था ग्यारह सौ इक्यानवे में, तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। डिस्कस करेंगे इसके बारे में भी फ्रेंड्स। तो ये हुआ है किसके बीच में? मोहम्मद गौरी और पृथ्वीराज चौहान के बीच में, और इसमें जीत हुई थी पृथ्वीराज चौहान की। तो यहाँ पे एक छोटा सा पॉइंट है, देखिए ग्यारह सौ इक्यानवे ईस्वी में क्या हुआ है, प्रथम युद्ध हुआ है तराइन का, ठीक है। और ठीक अगले साल ग्यारह सौ बानवे ईस्वी में दूसरा युद्ध हुआ था तराइन का। ये भी हुआ था किसके बीच में? मोहम्मद गौरी और पृथ्वीराज चौहान के बीच में ही लड़ी गई थी। और बट यहाँ पे जो जीत हुई है ना फ्रेंड्स, ये हुई है मोहम्मद गौरी की। तो पहले युद्ध में कौन जीता है? पृथ्वीराज चौहान जीते हैं, और दूसरे युद्ध में जीता है मोहम्मद गौरी ने। तो इस तरीके से आप छोटे से ट्रिक से इसको याद रख सकते हैं। डिस्कस करेंगे, देखिए सेम क्वेश्चन आपको यहाँ पे पूछा जा रहा है, तराइन का द्वितीय युद्ध कब लड़ा गया? तो मैंने आपको अभी ऑलरेडी बताया कि ठीक अगले साल, है ना, ग्यारह सौ बानवे ईस्वी को तराइन का द्वितीय युद्ध लड़ा गया था। इसके बीच में लड़ा गया था तो फ्रेंड्स ये मोहम्मद गौरी और अगेन पृथ्वीराज चौहान के बीच में लड़ा गया और जीत हुई थी मोहम्मद गौरी की। चलिए बढ़ते हैं आपके नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तराइन का तीसरा युद्ध कब लड़ा गया? तो फ्रेंड्स जो तराइन का तीसरा युद्ध है ये लड़ा गया था बारह सौ पंद्रह ईस्वी को। तो ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। किसके बीच में लड़ा गया? तो ये इल्तुतमिश और एक है यलदुज, जिनको हम कुबाचा भी कह सकते हैं। तो इल्तुतमिश और यलदुज के बीच में ये लड़ाई लड़ी गई और जीत इसमें हुई थी इल्तुतमिश की, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन रहेगा, चंदावर का युद्ध कब लड़ा गया? तो चंदावर का युद्ध फ्रेंड्स लड़ा गया था ग्यारह सौ चौरानवे ईस्वी में। तो ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। किसके बीच में लड़ा गया है चंदावर का युद्ध? तो ये मोहम्मद गौरी और कन्नौज के जो राजा थे जयचंद, इन दोनों के बीच में लड़ी गई और जीत यहाँ पे हुई थी मोहम्मद गौरी की। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स यहाँ पे, पानीपत का प्रथम युद्ध कब लड़ा गया? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इसको भी डबल टिक करेगा। तो पानीपत का जो प्रथम युद्ध है ना, ये हुआ था 21 अप्रैल 1526 ईस्वी को। तो ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। और साथ में देखिए फ्रेंड्स ये किसके बीच में लड़ी गई? तो ये जो मुगल शासक बाबर थे और इब्राहिम लोधी, इन दोनों के बीच में पानीपत का प्रथम युद्ध हुआ और इसमें विजेता कौन रहे हैं? तो बाबर इसमें विजेता रहे हैं। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स आपका, खानवा का युद्ध कब लड़ा गया? तो देखिए फ्रेंड्स खानवा का युद्ध यहाँ पे पानीपत के प्रथम युद्ध के बाद, यानी कि ठीक अगले साल यहाँ पे खानवा का युद्ध लड़ा गया। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। 16 मार्च 1527 ईस्वी में खानवा का युद्ध हुआ था। तो देखिए ये किसके बीच में लड़ी गई? तो ये बाबर और मेवाड़ के जो राजा थे राणा सांगा, इनके बीच में लड़ी गई और जीत यहाँ पे हुई थी बाबर की।
ओके, अगला क्वेश्चन देखिएगा, घाघरा का युद्ध कब लड़ा गया? तो देखिए जो घाघरा का युद्ध था ना फ्रेंड्स, ये लड़ा गया था 6 मई पंद्रह सौ उनतीस ईस्वी को। तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। और किसके बीच में ये लड़ा गया है? तो देखिए बाबर और महमूद लोदी के बीच में, जो कि अफगानी थे, इनके बीच में ये लड़ाई लड़ी गई और इसमें विजेता रहे थे बाबर। ओके, अगला क्वेश्चन रहेगा फ्रेंड्स आपका, चौसा का युद्ध कब लड़ा गया? तो देखिए चौसा का जो युद्ध था ये हुआ था फ्रेंड्स 26 जून पंद्रह सौ उनतालीस ईस्वी को। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। तो देखिए चौसा का युद्ध हुआ है किसके बीच में? शेरशाह सूरी और हुमायूं, इन दोनों के बीच में, और जीत यहाँ पे हुई थी शेरशाह सूरी की। राइट, अगला क्वेश्चन रहेगा आपका फ्रेंड्स, कन्नौज या फिर बिलग्राम का युद्ध के नाम से भी हम इसे जानते हैं, ये कब लड़ा गया? तो कन्नौज का युद्ध फ्रेंड्स लड़ा गया है इनमें से 1540 ईस्वी को। ठीक है, तो जैसे आपने देखा अभी जो पहला था यानी कि चौसा का युद्ध, उसके ठीक अगले साल कन्नौज का युद्ध लड़ा गया। ये किसके बीच में लड़ा गया? ये अगेन जो है शेरशाह सूरी और साथ में यहाँ पे आप देख रहे हैं हुमायूं के बीच में ये लड़ाई लड़ी गई और जीत अगेन यहाँ पे किसकी हुई थी? शेरशाह सूरी की हुई थी। तो फ्रेंड्स कन्नौज का युद्ध और चौसा का युद्ध दोनों ही शेरशाह सूरी और हुमायूं के बीच में हुआ और जीत यहाँ पे शेरशाह सूरी की हुई। राइट, बढ़ते हैं फ्रेंड्स आपके नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा आपका, पानीपत का द्वितीय युद्ध कब लड़ा गया? तो जो पानीपत का द्वितीय युद्ध था ये लड़ा गया था 5 नवंबर पंद्रह सौ छप्पन ईस्वी को। तो ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो दूसरा युद्ध जो था पानीपत का, ये लड़ा गया था अकबर और हेमू के बीच में। हेमू, इनका पूरा नाम था हेमचंद्र विक्रमादित्य, ठीक है, और यहाँ पे विजयी रहे थे अकबर। अगला क्वेश्चन रहेगा फ्रेंड्स आपका, तालीकोटा का युद्ध कब लड़ा गया? तो फ्रेंड्स तालीकोटा का जो युद्ध है ये लड़ा गया था इनमें से, राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, 23 जनवरी 1565 ईस्वी को। ठीक है, तो देखिए डिस्कस करते हैं ये किसके बीच में लड़ी गई। तो ये लड़ी गई है फ्रेंड्स दक्कन के जो सल्तनत थे और विजयनगर साम्राज्य, इन दोनों के बीच में ये लड़ाई लड़ी गई है। तो यहाँ पे आप जो देख रहे हैं दक्कन के सल्तनत, इनमें एक नहीं है, इसमें चार सहयोगी मुस्लिम सुल्तान थे जो शामिल थे। तो कौन-कौन थे देख लीजिए, बीजापुर, इसके साथ बिदर, अहमदनगर, है ना, और साथ में गोलकोंडा। तो यहाँ पे ये चार मुस्लिम सुल्तान इसमें शामिल थे दक्कन के सल्तनत में, और विजयनगर साम्राज्य के साथ इनकी लड़ाई हुई। और फ्रेंड्स जीता कौन? दक्कन के सल्तनत की यहाँ पर जीत हुई। ओके, चलिए अगला क्वेश्चन है आपका, हल्दी घाटी का युद्ध कब लड़ा गया? तो हल्दी घाटी का युद्ध फ्रेंड्स लड़ा गया है 18 जून 1576 को। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। किसके बीच में हुआ है? तो ये अकबर और राणा प्रताप के बीच में ये लड़ाई लड़ी गई और इसमें जीत हुई थी अकबर की। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं आपके नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम। तो आगे बढ़ने से पहले फ्रेंड्स मैं आपको बताना चाहूँगी कि हमारी जो पेड पीडीएफ की वेबसाइट है ये लॉन्च हो गई है। इसका नाम है W W W dot Ravi books P D F.
gmail.com। तो फ्रेंड्स यहाँ से जाकर के आप Ravi Sir की जीके और Current Affairs की पीडीएफ को बाय कर सकते हैं। ठीक है, तो आपको यहाँ पे दोनों इंग्लिश और हिंदी मीडियम दोनों में मिल जाएगी पीडीएफ्स। साथ में फ्रेंड्स यहाँ पे आपको लास्ट नाइन मंथ्स का जो जनवरी से लेकर के सितंबर का Current Affairs का पीडीएफ है ये भी अवेलेबल है, और Polity का पीडीएफ जहाँ पे पाँच हज़ार क्वेश्चंस, पाँच हज़ार प्लस क्वेश्चंस हैं, ये आपको मिल जाएगा। तो ज़रूर जाके विजिट करें और बाय करें हमारे वेबसाइट से। तो आपके एग्ज़ाम्स के लिए ये काफ़ी इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन रहेगा आपका, प्रथम कर्नाटक युद्ध कब लड़ा गया? तो फ्रेंड्स जो प्रथम कर्नाटक युद्ध है इसको ये लड़ा गया है 1740 से लेकर के 1748 तक। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, 1740 से लेकर के 1748 ईस्वी तक। डिस्कस करेंगे इसके बारे में फ्रेंड्स। देखिए ये हुआ है गवर्नर डुप्ले जो कि फ्रांसीसी सेनाओं का नेतृत्व कर रहे थे, और साथ में कर्नाटक के जो नवाब थे अनवर उद्दीन, इन दोनों के बीच में ये लड़ाई लड़ी गई और जीता किसने? तो जीता है गवर्नर डुप्ले ने। राइट, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। दूसरा कर्नाटक युद्ध कब लड़ा गया? तो फ्रेंड्स यहाँ पे दूसरा कर्नाटक युद्ध लड़ा गया था सत्रह सौ उनचास से लेकर के सत्रह सौ चौवन तक। तो ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। किसके बीच में लड़ा गया? ये फ्रांसीसी और ब्रिटिशों के बीच में ये लड़ाई लड़ी गई और इसमें जीत हुई थी ब्रिटिश सेना की। ओके, अगला क्वेश्चन रहेगा फ्रेंड्स आपका, तीसरा कर्नाटक युद्ध कब हुआ? तो देखिए तीसरा कर्नाटक युद्ध जो है ना ये हुआ था सत्रह सौ छप्पन से लेकर के सत्रह सौ तिरसठ ईस्वी तक। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। और ये लड़ा गया है फ्रेंड्स भारत में जो अंग्रेजी और फ्रांसीसी सेना थे उनके बीच में, और यहाँ पे जीत हुई थी अंग्रेजों की। राइट, अगला क्वेश्चन रहेगा आपका फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए, प्लासी का युद्ध कब लड़ा गया? प्लासी का युद्ध जो है ये लड़ा गया है सत्रह सौ सत्तावन को। तो ऑप्शन नंबर डी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। बढ़ते हैं आगे और डिस्कस करते हैं इसके बारे में डिटेल में। तो देखिए अंग्रेज और सिराजुद्दौला जो थे इन दोनों के बीच में ये लड़ाई लड़ी गई। तो यहाँ पे एक और इम्पॉर्टेंट पॉइंट ये आ जाता है कि सिराजुद्दौला जो है ना फ्रेंड्स ये बंगाल के अंतिम स्वतंत्र नवाब थे। ठीक है, तो आपको ये भी पॉइंट यहाँ पे याद रखना है। पे जीत किसकी हुई? तो यहाँ पे जीत हुई है अंग्रेज की। बढ़ते हैं आगे। तो अगला क्वेश्चन है वांडीवाश का युद्ध कब लड़ा गया? तो फ्रेंड्स वांडीवाश का जो युद्ध है ये लड़ा गया है सत्रह सौ साठ ईस्वी को। तो ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। और ये किसके बीच में हुआ है? तो अंग्रेजों और फ्रांसीसियों के बीच में ये लड़ाई लड़ी गई थी फ्रेंड्स, और जीत यहाँ पे हुई थी अंग्रेजों की। ठीक है, अगला क्वेश्चन रहेगा आपका, पानीपत का तृतीय युद्ध कब लड़ा गया? तो फ्रेंड्स पानीपत का जो तृतीय युद्ध था इसको लड़ा गया है चौदह जनवरी सत्रह सौ इकसठ ईस्वी को। काफ़ी इंपॉर्टेंट है, पहला, दूसरा और तीसरा पानीपत का युद्ध, उसके बाद तराइन का, ठीक है, युद्ध, ये दोनों आपके एग्जाम्स के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स, तो दोनों को आपको अच्छे से याद रख लेना है। यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स ये जो है अहमद शाह अब्दाली और साथ में मराठों के बीच में ये लड़ाई लड़ी गई पानीपत का तृतीय युद्ध, और जीत यहाँ पे हुई थी अहमद शाह अब्दाली की। ओके, अगला क्वेश्चन रहेगा बक्सर का युद्ध कब लड़ा गया? तो फ्रेंड्स बक्सर का युद्ध जो है ये लड़ा गया था सत्रह ईस्वी को। तो ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा इसका। बढ़ते हैं आगे तो देखिए मीर कासिम जो कि बंगाल के प्रशासन और सिराजुद्दौला अवध के नवाब और शाह आलम द्वितीय जो कि मुगल सम्राट थे, इनकी संयुक्त सेना और मेजर हेक्टर मुनरो के नेतृत्व में अंग्रेजों की सेना के बीच में ये लड़ाई लड़ी गई थी। ओके, और जीत यहाँ पे किसकी हुई है? तो अंग्रेजों की यहाँ पर जीत हुई थी। अगला क्वेश्चन है आपका, प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध कब लड़ा गया? ठीक है, तो प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध फ्रेंड्स लड़ा गया था सत्रह सौ सड़सठ से लेकर के सत्रह सौ उनहत्तर तक। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। बात करेंगे किसके बीच में ये लड़ा गया है, तो देखिए ये लड़ा गया है मैसूर के हैदर अली और अंग्रेजों के बीच में। और यहाँ पे विजेता कौन रहे थे? यहाँ पे विजयी रहे हैं हैदर अली। अगला क्वेश्चन देखिए, द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध कब लड़ा गया? तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, दूसरा एंगल मैसूर युद्ध जो है ये लड़ा गया था 1780 से लेकर के सत्रह सौ चौरासी ईस्वी तक। तो राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए। ये लड़ा गया है मैसूर के हैदर अली और अंग्रेजों के बीच में और विजेता यहाँ पे रहे थे अंग्रेज। देखिए अगला क्वेश्चन, तृतीय एंगल मैसूर युद्ध कब लड़ा गया? तृतीय आंग्ल मैसूर युद्ध लड़ा गया है 1790 से लेकर के सत्रह सौ बानवे ईस्वी तक। तो ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। और ये हुआ है टीपू सुल्तान और अंग्रेजों के बीच में और जीत यहाँ पर अंग्रेज की हुई। नेक्स्ट आ जाएगा चतुर्थ आंग्ल मैसूर युद्ध कब लड़ा गया? तो यहाँ पे देखिए चतुर्थ आंग्ल मैसूर युद्ध लड़ा गया है सत्रह सौ निन्यानवे को। और इसके साथ में फ्रेंड्स ये टीपू सुल्तान और ये अंग्रेजों के बीच में हुआ है और यहाँ पे भी जीत हुई है अंग्रेजों की। तो चलिए एक बार जल्दी से इन चारों आंग्ल मैसूर युद्ध को रिवाइज करते हैं। तो प्रथम युद्ध कब हुआ है? प्रथम युद्ध हुआ है देख लीजिए सत्रह सौ सड़सठ से लेकर के सत्रह सौ उनहत्तर तक, ठीक है। किसके बीच में हुआ है? ये हुआ है हैदर अली, हैदर अली और साथ में अंग्रेज़ों के बीच में, ठीक है। और यहाँ पे जीत किसकी हुई है? हैदर अली की जीत हुई थी। अगला एंगल मैसूर युद्ध जो है ये हुआ था 1780 से लेकर के सत्रह सौ चौरासी के बीच में। ये किसके बीच में हुआ है? ये भी हुआ था हैदर अली, ठीक है, हैदर अली और इसके साथ में अंग्रेज़ों के बीच में ये लड़ाई लड़ी गई। और यहाँ पे जीत किसकी हुई है? यहाँ पे जीत अंग्रेज़ों की हुई है, ठीक है। जो जो जीत हो रही है हम उनको अंडरलाइन करेंगे। और इसके साथ तीसरे आंग्ल मैसूर युद्ध की बात करें तो ये हुई थी 1790 से लेकर के सत्रह सौ बानवे तक। किसके किसके बीच में हुई? तो ये टीपू सुल्तान और साथ में अंग्रेज़ों के बीच में ये लड़ाई लड़ी गई और यहाँ पे जीत हुई थी अंग्रेज़ों की। और लास्ट देखिए चौथा एंगल मैसूर युद्ध जो है सत्रह सौ निन्यानवे में लड़ा गया। ये हुआ था अगेन जो है टीपू सुल्तान और अंग्रेज़ों के बीच में ही लड़ा गया और यहाँ पे भी फ्रेंड्स जीत हुई थी अंग्रेज़ों की। तो इस तरीके से याद रखिए दूसरा, तीसरा और चौथा आंग्ल मैसूर युद्ध है, यहाँ पे जीत अंग्रेज़ों की हुई थी और पहले आंग्ल मैसूर युद्ध में जीत हुई थी हैदर अली की। तो इस तरीके से आपको याद रख लेना है। आई होप अब आपको क्लियर है, कोई भी डाउट में से नहीं है। बढ़ते हैं आपके नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। चिलियानवाला युद्ध कब लड़ा गया? तो फ्रेंड्स चिलियानवाला युद्ध लड़ा गया था अठारह ईस्वी को। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। चिलियान का युद्ध हुआ है ईस्ट इंडिया कंपनी और सिख के बीच में, और यहाँ पे फ्रेंड्स जीत हुई थी ईस्ट इंडिया कंपनी की। तो फ्रेंड्स आप देख रहे हैं क्वेश्चंस का जो लेवल है आपके सारे एग्जाम्स के लिए ये इंपॉर्टेंट होने वाला है। पूरे वीडियो के आपके एंड तक बने रहना है। भारत चीन सीमा युद्ध कब लड़ा गया? ठीक है, तो भारत चीन सीमा युद्ध फ्रेंड्स ये लड़ा गया है कब, देख लीजिए, इसका राइट आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ बासठ को। ठीक है, तो उन्नीस सौ बासठ ईस्वी को भारत चीन सीमा युद्ध लड़ा गया। बढ़ते हैं आगे, देखिए किसके बीच में हुआ, तो ये चीन और भारत के बीच में हुआ और जीत यहाँ पे चीन की हुई थी, राइट। चलते हैं आगे फ्रेंड्स, देखिए भारत पाक युद्ध कब लड़ा गया, तो फ्रेंड्स भारत पाकिस्तान का जो युद्ध है ये हुआ था उन्नीस सौ पैंसठ ईस्वी को। राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी। तो ये हुआ है भारत और पाकिस्तान के बीच में, जीत यहाँ पे भारत की हुई थी, राइट। अगला क्वेश्चन रहेगा आपका यहाँ पे, देख लीजिए फ्रेंड्स, भारत पाक का दूसरा युद्ध कब लड़ा गया, तो फ्रेंड्स भारत और पाक का जो दूसरा युद्ध था ये लड़ा गया था उन्नीस सौ इकहत्तर ईस्वी को। तो ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। देखिए अगेन ये भारत पाकिस्तान के बीच में हुआ और जीत फिर भी यहाँ पे भारत की हुई, राइट। अगला क्वेश्चन, और फ्रेंड्स आपका ये लास्ट क्वेश्चन भी है, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा। देखिए करगिल युद्ध कब लड़ा गया, तो करगिल युद्ध फ्रेंड्स हुआ था उन्नीस सौ निन्यानवे ईस्वी को। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। किसके बीच में हुआ था, यहाँ पे भी ये भारत और पाकिस्तान के बीच में लड़ी गई और जीत यहाँ पे विजेता रहे हैं भारत, राइट। तो आप देख रहे हैं हमने यहाँ पे आपको टॉप थर्टी वन क्वेश्चंस कराए जो आपके आने वाले एग्जाम्स के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट होने वाले हैं, ठीक है। तो फ्रेंड्स मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया है कि पानीपत के युद्ध है ना, उसके साथ में आपको तराइन के युद्ध काफ़ी अच्छे से याद रखने हैं, एग्जाम्स में काफ़ी रिपीट होता है, ठीक है। और इसके साथ में आपको याद रखना है कलिंगा युद्ध, ठीक है, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसके साथ बाकी भी इंपॉर्टेंट है बट ये आपको बिल्कुल नहीं भूलना है, राइट। चलिए तो ये हो गए आपके सारे क्वेश्चन। अब आता है आपका टेस्ट क्वेश्चन जिसका आंसर आपको हमें कमेंट करके बताना है। तो पहला क्वेश्चन यहाँ पे आपका रहने वाला है, देख लीजिए, कलिंग का युद्ध कब लड़ा गया, ठीक है। तो कलिंग का युद्ध कब लड़ा गया है आपको कमेंट करके हमें बताना है। साथ में आपका अगला क्वेश्चन रहेगा फ्रेंड्स, तराइन का द्वितीय युद्ध कब लड़ा गया, ठीक है। तो मैंने आपको यहाँ पे एक छोटा सा ट्रिक भी बताया था याद करने का, तो इससे आप इसको आंसर कर सकते हैं कि तराइन का द्वितीय युद्ध कब हुआ है, ओके। और आगे जाते हैं, आगे चलते हैं फ्रेंड्स। तो ये मैंने आपको बताया है ऑलरेडी, हमारे पेड पीडीएफ की वेबसाइट है W W W dot Ravi books P D F dot com. तो यहाँ से आप जाकर के Ravi Sir की जीके और Current Affairs की पीडीएफ्स को बाय कर सकते हैं। तो ज़रूर विजिट करें हमारे वेबसाइट को। तो ये था फ्रेंड्स हमारा आज का लास्ट स्लाइड। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया है। वीडियो अगर आपको पसंद आया है, हमारे एफर्ट्स आपको अगर पसंद आए हैं तो वीडियो को लाइक और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर ज़रूर करिएगा। मिलते हैं एक और इंपॉर्टेंट टॉपिक के साथ नेक्स्ट वीडियो में। Until then thank you, have a nice day.